खुशियों के फूल बैठे बिठाए खिल जाएँ, बैठे हम मेज पर और चाय पकौड़े मिल जाएँ। दोस्तों, बरसात होते ही हम सब की फीलिंग सही कहती है, क्योंकि बरसात के मौसम में चाय पकौड़ों का अलग ही मज़ा है। तो आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ मूंग दाल के पकौड़ों की रेसिपी, जिसे मूंगोड़ी भी कहा जाता है। तो नॉर्मल पकौड़ों से ये पकौड़े बहुत ही अलग होते हैं और इनका फ्लेवर भी बहुत अलग होता है। और इसमें कुछ खास Ingredients का मैंने इस्तेमाल किया है, जिससे ये पकौड़े बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो ये पकौड़े इतने टेस्टी बनते हैं कि आप पूरे मानसून इन्हें कई बार बनाना पसंद करेंगे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बारिश का मज़ा उठाते हैं और ये टेस्टी टेस्टी मूंग दाल के मंगोड़े बनाते हैं। मूंग दाल के पकोड़े या मंगोड़े बनाने के लिए मैंने दो कप छिलके वाली मूंग दाल को चार घंटे पहले ही भिगो दिया था। भीगने के बाद इसको मैंने छलनी में निकाल दिया है ताकि इसका सारा पानी निकल जाए, क्योंकि हमें दाल में पानी नहीं चाहिए। यदि हमने दाल में पानी रखा तो जब इसे ग्राइंड करेंगे तो इसका पेस्ट बहुत ही फाइन हो जाएगा और दाल का पेस्ट फाइन भी हमें नहीं चाहिए और ज़्यादा पतला भी हमें नहीं चाहिए। मैंने यहाँ पर छिलके वाली मूंग दाल का इस्तेमाल किया है। इससे पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, टेस्टी बनते हैं, लेकिन आप चाहें तो बिना छिलके वाली मूंग दाल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस भीगी हुई मूंग दाल को हम एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र करेंगे और लगभग आधा कप या दो मुट्ठी दाल हम बचा लेंगे। तो ये दाल हम साबुती ऐड करेंगे, इससे पकौड़े देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और खाने में भी। और इस ग्राइंडर वाली दाल में हम ऐड करेंगे सात से आठ लहसुन की कलियाँ और दो इंच अदरक का टुकड़ा। तो ये भी इसके साथ ही ग्राइंड हो जाएँगे। अब इस दाल का हमें बिना पानी डाले दरदरा पेस्ट तैयार करना है। तो इस तरह पल्स में चलाते हुए मैंने मिक्सी को दरदरा पेस्ट इसका बना लिया है और दाल जब अच्छे से भीगी हुई होती है तो बहुत ही इजीली ये ग्राइंड हो जाती है बिना पानी डाले। तो अब इस दाल को हम वापस एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर इन पकौड़ों को बनाने के लिए मैं सोडा का इस्तेमाल नहीं करूँगी। मैं एक विस्कर की सहायता से इस तरह दाल को दो तीन मिनट के लिए फेंट लूँगी। विस्कर की जगह आप कोई भी नॉर्मल चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कि जो दाल है उसका कलर काफ़ी ग्रीन है, लेकिन जैसे जैसे हम फेंटेंगे इसे, इसमें काफ़ी अच्छा एरिएशन हो जाएगा। इससे दाल फूल जाएगी, फ्लफी हो जाएगी और साथ ही इसका जो कलर है वो सफ़ेद दिखने लगेगा। तो ये देखिए दो तीन मिनट मैंने इसे फेंटा है और दाल काफ़ी हल्की हो गई है। तो ऐसा करने से हमें इसमें कोई भी सोडा वगैरह डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और हमारे पकौड़े भी बहुत अच्छे बनेंगे। तो ये स्टेप बिल्कुल भी स्किप ना करें, ऐसा ज़रूर करें।
अब जो दाल मैंने साबुत रखी थी वो भी मैंने इसी में मिला ली है और विस्कर से इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब मैं आपको एक ख़ास मसाला बताती हूँ जो इन मूंग दाल की पकौड़ी में बहुत ही अच्छा लगता है, इससे इनका स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। तो चलिए वो मसाला तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पैन गरम कर लिया है। पैन में हम डालेंगे दो चम्मच साबुत धनिया। तो हमें धनिया पाउडर का इस्तेमाल नहीं करना है, साबुत धनिया हम डालेंगे। और इसी में डालेंगे दो चम्मच सौंफ। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सौंफ का, कोई भी मसाला आपको स्किप नहीं करना है। एक चम्मच मैंने लिया है जीरा और साथ ही लिया है एक चम्मच काली मिर्च। तो यहाँ पर लो फ्लेम पर एक मिनट के लिए इन मसालों को रोस्ट कर लेते हैं। तो एक मिनट में अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे और बहुत ही अच्छी खुशबू इनमें से आने लगेगी। इन मसालों का ये जो टेस्ट होता है ना, बहुत ही अच्छा लगता है इन पकौड़ों में, तो आप ज़रूर से डालें। मसाले जब थोड़े ठंडे हो जाएंगे तब एक ग्राइंडर जार में डालकर हम इन्हें ग्राइंड करेंगे और इनका फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इनका भी हमें कोर्स पाउडर ही बनाकर तैयार करना है। तो देखिए इस तरह दरदरा पाउडर हमने बनाकर तैयार कर लिया है। कुछ मसाले थोड़ी बहुत साबुत रहेंगे बीच में तो उनका जो टेस्ट आता है वो बहुत ही अच्छा आता है। अब इसे दाल में मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, डेढ़ चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच आमचूर का पाउडर, दो चुटकी हींग ऐड करेंगे और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। बस अब मसालों को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दाल में। तो यहाँ पर मैंने हींग का इस्तेमाल किया है, इसलिए अजवाइन का इस्तेमाल नहीं किया है। अजवाइन मुझे पसंद भी नहीं है पकौड़ों में, लेकिन यदि आपको अजवाइन का फ्लेवर पसंद है तो आप हींग की जगह अजवाइन का इस्तेमाल कर सकते हैं। मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और सब्जियां मिलाने से पहले हम कढ़ाई के अंदर तेल चढ़ा देते हैं इन्हें तलने के लिए, ताकि जब हम सब्जियां ऐड करें तो फटाफट हम इनसे पकौड़े तल लें और हमारा जो बैटर है वो ढीला ना पड़े। अब यहाँ पर देखिए एक बोल के अंदर मैंने एक बड़ी साइज़ का आलू ऐसे कद्दूकस करके पानी में रख दिया है, तो इससे इसका स्टार्च भी निकल गया है और आलू भी काला नहीं पड़ा है। मैंने यहाँ पर आलू को कद्दूकस करके लिया है, लेकिन आप चाहें तो बारीक काट कर भी आलू को डाल सकते हैं। आलू ज़रूर से इस्तेमाल करें, इससे पकौड़ों का टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। तो ये मैंने आलू इस तरह अच्छे से निचोड़ कर इसे दाल में डाल लिया है। आलू के साथ साथ मैं ले रही हूँ प्याज। तो दो मीडियम साइज के मैंने पतले लंबे कटे हुए प्याज इस तरह से लिए हैं। प्याज को भी यदि आप इस तरह से नहीं काटना चाहते हैं तो बारीक काट कर ले सकते हैं। और साथ ही बिल्कुल मत भूलिएगा, ये ज़रूर से डालिए पालक। मूंग दाल की पकौड़ी में पालक का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो लगभग डेढ़ सौ ग्राम मैंने बारीक काट कर पालक इसमें ऐड किया है। और अब डालेंगे इसमें खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप चाहें तो इसमें हरा प्याज भी बारीक काट कर डाल सकते हैं।
और यदि आप मेथी के शौकीन हैं तो आप इन पकौड़ों में बारीक काट कर मेथी भी डाल सकते हैं, उनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है इन पकौड़ों में। तो मसाले वगैरह हमने पहले ही अच्छे से मिक्स कर लिए थे, तो अब हल्के हाथों से इन सब्जियों को दाल के अंदर मिक्स कर लेते हैं। तो हमने तेल पहले ही चढ़ा दिया था गर्म होने के लिए, क्योंकि जब ये सब्जियाँ नमक के कांटेक्ट में आएगी तो ये अपना भी पानी रिलीज़ करेगी, तो इससे बैटर लूज़ हो जाता है और हमें ज़्यादा लूज़ बैटर नहीं चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि जो हमने पेस्ट बनाया है पकौड़ियों के लिए, ये इस तरह का बना है कि हाथों से हम ईजीली इसे हैंडल कर पा रहे हैं। तो बहुत ही अच्छा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है पकौड़ियों का और इधर तेल भी गर्म हो गया है। तो इस तरह हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और हाथों में ही इसे गोल गोल कर लेंगे। तो इससे क्या होता है कि पकौड़ियाँ सारी देखने में एकदम इक्वल होती हैं और सुंदर भी लगती हैं। नहीं तो आप चाहे तो कोई भी रफ शेप बना सकते हैं पकौड़ों की। पकौड़े तलने के लिए मैंने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है और तेल का टेम्परेचर भी मीडियम हॉट होना चाहिए। तेल ज़्यादा गर्म या ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा गर्म तेल में हम पकौड़े तलते हैं तो फिर वो ऊपर से पक जाते हैं, अंदर से कच्चे रह जाते हैं। और ज़्यादा कम तेल में इन्हें तलेंगे तो फिर ये बहुत ज़्यादा मात्रा में तेल को ऑब्जॉर्व कर लेंगे। पकोड़े लगभग 90% पक चुके हैं। मैं एक मिनट के लिए इन्हें और पका लेती हूँ। अच्छा लाल होने तक हम पकौड़ों को फ्राई कर लेते हैं ताकि इनमें बिल्कुल भी कच्चापन ना रहे और अंदर तक ये अच्छे से पक जाए। और ये देखिए हमारे पकोड़े तलकर तैयार हैं, बहुत ही सुंदर दिखाई दे रहे हैं। इनमें डाला हुआ हरा हरा पालक और जो साबुत मूंग हमने डाली है ना, इससे ये पकोड़े देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इस तरह से एक बैच मैंने निकाल लिया है फ्राई करके। सेम तरीके से हम बाकी पकौड़ियाँ भी तलकर तैयार कर लेते हैं और मूंग दाल की पकौड़ियों के साथ हरी मिर्च तलना ना भूलें। मूंग दाल के पकौड़ों के साथ ये तली हुई हरी मिर्च खाना बहुत ही अच्छा लगता है, इससे पकौड़ों का स्वाद और भी बढ़ जाता है। तो इस तरह तेल में हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो जब इस तरह डालें तो थोड़ा सा तेल में डालें इन्हें और ऊपर निकालें तो इजीली ये फ्राई हो जाएंगी। बचे हुए पकौड़े भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इन्हें भी मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो ये हमारे गर्मा गर्म पकौड़े और साथ में ये तली हुई हरी मिर्च खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और ये देखिए इसका लुक भी कितना ज़्यादा अच्छा है। तो नॉर्मल बेसन वाले जो पकौड़े होते हैं उनका टेस्ट अपनी जगह है और इन मूंग दाल के मंगोड़ों का टेस्ट अपनी जगह है। तो आप भी इस बरसात के मौसम में तरह-तरह के पकौड़े बनाकर ज़रूर खाएं और बारिश का मज़ा उठाएं। तो दोस्तों आप भी इस तरीके से एक बार ये मूंग दाल के पकोड़े ज़रूर बनाएं और कैसे बने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आज का ये वीडियो आया है आपको पसंद तो प्लीज़ एक स्माइल के साथ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, हंसाते रहिए।